So guys first Jan 2022 से एक नया रूल जो इंप्लीमेंट किया जा रहा था, रूल 59 सब रूल 6, उस रूल में गाइस कुछ चेंज किया गया है और उसको समझना आपके लिए जरूरी है, वरना 3B और 1 फाइलिंग में आपको दिक्कत आएगी। और अगर आप 1 और 3B फाइल नहीं करोगे तो जो सेलर है या परचेजर है उनको इंपैक्ट पड़ेगा, बिकॉज परचेजर क्रेडिट ले नहीं पाएगा, सेलर अपना टैक्स टाइमली पे नहीं कर पाएगा, और अगर टैक्स पे नहीं होगा तो इंटरेस्ट पड़ेगा, अगर रिटर्न फाइल नहीं होगी तो बायर को क्रेडिट नहीं मिलेगा। तो चीजें समझना बहुत जरूरी है। सो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल बटन को प्रेस कर लो ताकि आपको सारी अपडेट्स मिलती रहें। Implementation of rule 59 sub rule 6 as amended, तो देखेंगे कि पोर्टल पे ये कैसे काम करेगा। थर्ड जैन की अपडेट है, नोटिफिकेशन आई थी नंबर 35 24 सितंबर को। Clause A of the sub rule 6 of rule 59 amend है। By way of this amendment, क्या अमेंडमेंट थी? फॉर द प्रीसीडिंग 2 मंथ, पहले क्या था कि पिछले 2 महीने को देखना है, अब इस 2 महीने को चेंज करके क्या कर दिया, for preceding 2 month the word for the preceding month were substituted, मतलब 2 महीने को 1 मंथ कर दिया with effect from first Jan 2022। इसका मतलब क्या है, पहले इसे पढ़ लेते हैं फिर एग्जांपल समझेंगे। This means that from first Jan 2022 onwards, first जनवरी के बाद अगर कोई मंथली फाइलर है, उसने अगर 3B किसी मंथ की फाइल नहीं की, has not filed the 3B for the preceding month, तो उस केस में वो टैक्स पेयर GSTR 1 भी फाइल नहीं कर पाएगा फॉर द सबसीक्वेंट मंथ, मतलब अगले मंथ की, जब तक वो प्रीवियस मंथ की 3B फाइल नहीं करेगा। एग्जाम्पल समझते हैं। सपोज करो टैक्स पेयर ने फाइल नहीं की 3B for the month of November 21, तो उस केस में अगर वो टैक्स पेयर ट्राई करेगा GSTR 1 फाइल करना फॉर दिसंबर 21, तो उस केस में सिस्टम उसे अलाउ नहीं करेगा GSTR 1 फाइल करने के लिए दिसंबर 21 की, जब तक वो फाइल ना करेगा 3B of the previous month, मतलब नवंबर की। जब तक नवंबर की 3B फाइल नहीं होगी तो दिसंबर का काम वो नहीं कर पाएगा। नहीं करेगा तो सामने वाले के साथ उसका कॉन्ट्रैक्ट बेकार हो जाएगा, क्योंकि अगर उसे क्रेडिट नहीं दिखेगा और जब तक ये टैक्स भी पे नहीं करेंगे तो उनको क्रेडिट मिल नहीं सकता। कंडीशन है ना, 2B में दिखना भी चाहिए, क्योंकि 2B ही कंडीशन है, 2A तो रह नहीं गया, 2B में दिखना भी चाहिए और सप्लायर को टैक्स भी पे करना है। तो ये जो फंक्शनैलिटी है कैसे काम करेगी, ये पोर्टल पर शॉर्टली इंप्लीमेंट कर दी जाएगी, जिससे सिस्टम चेक करेगा प्रीवियस मंथ की 3B फाइल की है या नहीं की, to file GSTR 1 for the subsequent month. Tax payer may kindly ensure timely filing of 1 and 3B in consonance with rule 59 of CGST rules to avoid any inconvenience in this regard. So I believe आपको ये वीडियो काफी रेलेवेंट लगी होगी। वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलना। Till then good bye.